एक दिवसीय दौरे पर अपने संसदीय क्षेत्र उत्तर प्रदेश के पीलीभीत पहुँचे बीजेपी सांसद वरुण गांधी अपनी ही सरकार के खिलाफ जमकर बरसे। उन्होंने बेरोजगारी को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके भाषण की याद दिलाते हुए कहा कि 10 लाख नई नौकरी देना तो दूर की बात है, पहले भारत में एक करोड़ सरकारी नौकरियों के रिक्त पद भरने का काम करें। यही नहीं, बीजेपी ने कहा कि जो अरबों के महल बनाकर रह रहे हैं, वे जनता का हक मारकर उन्हें प्रताड़ित कर रहे हैं। उन लोगों की आवाज़ वरुण गांधी नहीं बनेगा तो क्या ये बनेंगे? varun_gandhi ने कहा, मैंने इस राष्ट्र का झंडा उठाने का संकल्प लिया है। हम लोग भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते हैं। हम जानते हैं कि ईमानदारी और राष्ट्रभक्ति दो सगी बहनें हैं। अगर ईमानदारी नहीं होगी तो राष्ट्रभक्ति नहीं होगी। जो लोग कमीशन खाते हैं, जो लोग पहले कच्चे मकानों में रहते थे, वे लोग जनप्रतिनिधि बनने के बाद अरबों के महल बना रहे हैं, कॉलोनियां काट रहे हैं। मैं राजनीति में इसलिए नहीं आया कि राजनीति एक पेशा है, मैं राजनीति में कुछ बनने आया हूँ। मुझे इस देश की मिट्टी की खुशबू अच्छी लगती है, इसलिए आया हूँ। varun_gandhi ने आगे कहा कि अगर कोई हिंदुस्तान को भीतर से दीमक की तरह खाएगा तो उसका नाम लेकर बोलेंगे, आपके बाप दादाओं ने इस देश की आज़ादी की लड़ाई में जेल की सजा काटी, अपनी हड्डियां तुड़वा दी, तब जाकर देश आज़ाद हुआ। आज हम केवल हिंदुस्तान पाकिस्तान के मैच पर ताली बजाएं, वो हमारी देशभक्ति नहीं है। हमारी देशभक्ति तब होगी जब हम इस देश के लिए सब कुछ दांव पर लगा देंगे। varun_gandhi ने कहा कि मैंने इस बार संसद में एक निजी विधेयक सदन के पटल पर डाला है, जो सरकार से ये मांग कर रहा है कि आज एक करोड़ सरकारी नौकरियाँ खाली पड़ी हैं। प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में कहा है कि मैं हर साल 10 लाख नौकरी दूँगा, मैं उनको धन्यवाद देता हूँ। कहना चाहता हूँ कि आदरणीय 10 लाख नौकरी पैदा करना बाद का विषय है, पहले एक करोड़ खाली पदों की भर्ती तो कीजिए ताकि बेरोजगारी खत्म की जा सके। varun_gandhi ने कहा कि सरकार ने कोविड महामारी के समय कहा कि आप रिस्क उठा रहे हैं कोरोना महामारी में, इसलिए हम आपको पक्का करेंगे। क्या वो पक्के हुए? हमारे देश की राजनीति लोगों को जोड़ने की होनी चाहिए, ना कि तोड़ने की। मैंने इस बार अपनी निधि को शिक्षा पर खर्च किया है। जिले के साथ कस्तूरबा गांधी विद्यालय को कंप्यूटर लैब, साइंस लैब दिया है। वहीं पूरे जिले के सभी 1900 विद्यालयों के बच्चों को बैठने के लिए फर्नीचर का इंतजाम किया है।